MetabolismoTV आपका स्वागत है आपके मेटाबॉलिज्म और स्वास्थ्य के बारे में सही जानकारी। कैसे अपने गुर्दों को बचाएं। मैं Frank Suárez हूँ, मोटापा और मेटाबॉलिज्म का विशेषज्ञ। ठीक है, मैं आपके साथ नई शोध चीज़ें जो मैंने हाल ही में खोजी हैं, जिन्हें मैंने खोजा है, साझा करना चाहता हूँ। हर दिन मैं उन जानकारियों से अधिक आश्चर्यचकित होता हूँ जो क्लिनिकल अध्ययनों में, सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालयों द्वारा किए गए अध्ययनों में, विशेष अस्पतालों द्वारा किए गए अध्ययनों में पाई जाती हैं। दुर्भाग्यवश लोगों को नहीं बताई जाती, वे दवाओं को नहीं बेचती। कुछ चीज़ें जो खोजी जाती हैं बहुत सस्ती होती हैं, जिनका अद्भुत असर होता है, लेकिन अगर वे पैसा नहीं कमाती तो निश्चित रूप से उन्हें बढ़ावा नहीं दिया जाएगा। लेकिन MetabolismoTV में हमारी मिशन है कि हम आपको सही जानकारी प्रदान करें जो उपयोगी हो। मैं प्राकृतिक वस्तुओं में विश्वास करता हूँ, मैं नेचुरिस्ट नहीं हूँ, मैं चीज़ों से अधिक वैज्ञानिक हूँ और वे डेटा पसंद हैं जिनका वैज्ञानिक प्रमाण होता है। वे चीज़ें पसंद हैं जिनके पास प्रमाण होते हैं, जिनके पास सबूत होते हैं। सिद्धांत पसंद नहीं है, ऐसा पसंद है जिसे साबित कर सकूं इसके पीछे वैज्ञानिक प्रमाण है। उनमें से एक ये है कि कोई भी व्यक्ति जो गुर्दों की समस्याओं से जूझ रहा है, जो शायद नेफ्रोलॉजिस्ट को देखने की सोच रहा है या देखने की ज़रूरत है, उसे यह जानना चाहिए कि इंग्लैंड में हाल ही में किए गए एक अध्ययन में पाया गया है कि गुर्दों को बचाने का एक तरीका इतना सरल है जितना कि सोडियम बाइकार्बोनेट का उपयोग करना। यहाँ संयुक्त राज्य अमेरिका या प्यूर्टो रिको में सोडियम बाइकार्बोनेट की सबसे प्रसिद्ध ब्रांड यह आर्मर का हथौड़ा है। इसे क्या कहते हैं? बेकिंग सोडा। सही है, आर्मर का हथौड़ा। लेकिन इसके अलावा भी कई ब्रांड हैं। ये सस्ता है, बहुत सस्ता, लगभग मुफ्त, क्या कहूँ, लगभग मुफ्त। यहाँ प्यूर्टो रिको में जो बहुत बड़ा है, इसकी कीमत 1.89 है। इसमें 424 ग्राम है, जो एक पाउंड के बराबर है। एक पाउंड की कीमत 1.89 है और इससे सस्ता नहीं हो सकता। मूल रूप से एक अध्ययन है जो अभी-अभी प्रकाशित हुआ है, एक ब्रिटिश अध्ययन, जिसमें इस अध्ययन में मूल रूप से यह खोजा गया और साबित किया गया कि सोडियम बाइकार्बोनेट गुर्दों के क्षय को रोकने के लिए उपयोगी है। इस अध्ययन में रिपोर्ट किए गए मामलों में यह भी पाया गया कि कुछ लोगों ने, जिनमें वे लोग भी शामिल हैं जो पहले से ही डायलिसिस पर थे, अपने गुर्दों की कार्यक्षमता को पुनः प्राप्त किया।
बिल्कुल, यह अध्ययन हमें कुछ ऐसा बताता है जिसके बारे में हम MetabolismoTV पर काफ़ी समय से बात कर रहे थे, जो कि ग्लूकोज के अत्यधिक मात्रा, ग्लूकोज के किण्वन के माध्यम से उत्पन्न होने वाले अत्यधिक अम्ल और इसके गुर्दों को होने वाले नुकसान से संबंधित है। लेकिन सोडियम बाइकार्बोनेट जो कुछ इतना सस्ता है कि यह सभी सुपरमार्केट में मिल जाता है, वह किसी भी व्यक्ति के लिए बहुत ही अच्छा है जो पहले से ही गुर्दों की समस्याओं या प्रोटीन की कमी या इस प्रकार की चीज़ों से जूझ रहा है। अध्ययन, मैं इसे समझाने के लिए एक पल के लिए बोर्ड पर जा रहा हूँ। यह अध्ययन काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि यह अध्ययन चिकित्सा शोधकर्ताओं द्वारा किया गया है जो लंदन के रॉयल अस्पताल के शोधकर्ता हैं। रॉयल हॉस्पिटल असली अस्पताल है। यह अस्पताल है जिसका उपयोग इंग्लैंड की रॉयल्टी करती है। यह जगह है जहां राजा और राजकुमार जाते हैं। वहां आपके पास एक समूह है जिसमें प्रतिष्ठित शोधकर्ता, डॉक्टर और अन्य लोग शामिल हैं जो अनुसंधान करते हैं। इस अध्ययन में जो खोजा गया है, आप इसे इंटरनेट पर खोज सकते हैं यदि आप अंग्रेजी बोलते हैं। यह एक महत्वपूर्ण अध्ययन है जहां मूल रूप से यह दिखाया गया है कि गुर्दों को होने वाले नुकसान, ये मुख्य रूप से एसिड के संचय, उदाहरण के लिए जैसे चयापचय एसिड के कारण उत्पन्न होते हैं। मामला यह है, शरीर ऐसा है, जब इस शरीर में ग्लूकोज की अधिकता होती है तो ध्यान दें कि जिन लोगों को गंभीर गुर्दे की समस्याएं होती हैं और जो अंततः डायलिसिस पर पहुंचते हैं, वे मधुमेह रोगी होते हैं। क्यों? क्योंकि उनकी ग्लूकोज उच्च होती है। जब रक्त में शर्करा के रूप में ग्लूकोज अत्यधिक उच्च होता है तो वह ग्लूकोज किण्वित हो जाता है। जब किण्वन होता है, क्योंकि शरीर जैसे गर्म और नम वातावरण में सभी शर्कराएं किण्वित हो जाती हैं, तो वे किसी समय जैसे कि अंततः लैक्टिक एसिड में परिवर्तित हो जाएंगी। लैक्टिक एसिड ऐसा एसिड है जो ग्लूकोज, चीनी के विघटन का प्राकृतिक हिस्सा है। सभी एसिड की तरह यह एसिड है जो जलाता है, एसिड जो संक्षारक है, यह एसिड है जो नष्ट करता है, ज़्वाइटाउज़ेंडाइन नष्ट करता है। लैक्टिक एसिड का मुख्य कार्य यह है कि यह हमारे शरीर के गुर्दों को और अन्य चीज़ों को धीरे धीरे नष्ट कर देता है। यह प्रक्रिया तब होती है जब लैक्टिक एसिड की मात्रा शरीर में बढ़ जाती है, जिससे गुर्दों और अन्य अंगों पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। गुर्दों का ऊतक बहुत बहुत नाजुक होता है, सूक्ष्म रूप से छोटा, क्योंकि कल्पना कीजिए कि वहीं पर शरीर सब कुछ नियंत्रित करता है। शरीर का पीएच, अम्लता, क्षारीयता, खनिज, सब कुछ गुर्दों में ही होता है। किसी व्यक्ति के लिए सबसे बुरी बात यह हो सकती है कि उसे डायलिसिस पर जाना पड़े, क्योंकि एक बार जब वह डायलिसिस पर पहुंच जाता है तो कोई समाधान नहीं है। जब तक आपको मधुमेह है और आप डायलिसिस पर नहीं पहुंचे हैं तब तक सब ठीक है, लेकिन एक बार जब आप डायलिसिस पर पहुंच गए तो मुश्किल है।
लेकिन मूल रूप से ग्लूकोज की अधिकता, जाहिर है, परिष्कृत कार्बोहाइड्रेट के अधिक सेवन के कारण, जिसे हम ई प्रकार के खाद्य पदार्थ कहते हैं, और यह वही चीज़ें हैं जो इस पुस्तक में समझाई गई हैं, डायबिटीज़ बिना समस्याओं के, तो यह गुर्दों की विनाश का कारण बनता है। अब कुछ पतले लोग हैं जो मधुमेह रोगी नहीं हैं और उनके गुर्दे खराब हो रहे हैं, वे अल्पसंख्यक हैं, लेकिन फिर भी अगर आप उन पतले लोगों में से किसी की उपवास के दौरान ग्लूकोज की जांच करेंगे जो डायलिसिस कर रहे हैं, तो आप देखेंगे कि उनकी ग्लूकोज बहुत अधिक है, क्योंकि कुछ लोग मोटे नहीं होते, सरल और स्पष्ट रूप से, क्योंकि उनका अग्न्याशय विफल हो रहा है, और चूंकि अग्न्याशय इंसुलिन का उत्पादन करने में विफल हो रहा है, वे मोटे भी नहीं हो सकते, फिर भी वे नष्ट हो रहे हैं। यह भी ज्ञात है कि पतले मधुमेह रोगी सबसे अधिक गुर्दे की क्षति झेलते हैं, मोटे मधुमेह रोगियों से भी अधिक, क्योंकि उनके पास मधुमेह के अलावा अग्न्याशय भी क्षतिग्रस्त है जो इंसुलिन का उत्पादन करता है। अब यहाँ मुख्य विषय ये है कि सोडियम बाइकार्बोनेट जैसी साधारण चीज़, इतनी साधारण चीज़ एक व्यक्ति वाई थाउजेंड एन की मदद कर सकती है। ये कैसे किया जाता है, जैसे कि ये कैसे संभव है? यदि व्यक्ति को गुर्दे की समस्याएं शुरू हो रही हैं तो यह सलाह दी जाती है कि वह इस जानकारी का अध्ययन करे और सोडियम बाइकार्बोनेट का सेवन शुरू करे। सोडियम बाइकार्बोनेट रक्तचाप नहीं बढ़ाता जैसे सोडियम बढ़ाता है। जो सोडियम क्लोराइड है, जो वह नमक है जिसे आप खाते हैं, ये रक्तचाप नहीं बढ़ाता जैसे सोडियम बढ़ाता है। सोडियम बाइकार्बोनेट का एक एंटी फंगस प्रभाव होता है, एक एंटी कैंसर प्रभाव होता है, जैसा कि डॉक्टर सिमोनचिनी कहते हैं, जो मूल रूप से सोडियम बाइकार्बोनेट से कैंसर का इलाज कर रहे हैं। लेकिन प्रभाव में हम यहाँ जो खोज रहे हैं वह है एसिड को निष्क्रिय करने का प्रभाव। सभी एसिड सभी एसिड परिभाषा के अनुसार ऑक्सीजन को नष्ट करते हैं। कोई भी एसिड ऑक्सीजन को नष्ट करता है क्योंकि एसिड ऑक्सीजन को नष्ट करते हैं। अब बाइकार्बोनेट अम्ल का विपरीत है, ये क्षारीय है और यह ऑक्सीजन को बढ़ाता है, यानी जिस प्रकार अम्ल ऑक्सीजन को कम करता है, बाइकार्बोनेट उसे बढ़ाता है। जैसे कि पहले से ही नैदानिक, प्रयोगशाला और अध्ययन प्रमाण हैं जो दिखाते हैं कि जब आप शरीर को सोडियम बाइकार्बोनेट से पूरक करते हैं तो स्वचालित रूप से कोशिकाओं को ऑक्सीजन की आपूर्ति बढ़ जाती है, जिसका कैंसर विरोधी प्रभाव होता है, क्योंकि कैंसर कम ऑक्सीजन पर निर्भर करता है। अंत में इसे देखें, क्योंकि बाइकार्बोनेट या कुछ इतना सरल जैसे कुछ कुछ विशेषज्ञ रहे हैं। एक है जिसे मैं चाहूँगा कि यदि आप अंग्रेजी पढ़ सकते हैं तो उसे देखें, उसका नाम है डॉक्टर सर्कस। यदि आप अंग्रेजी पढ़ सकते हैं तो इंटरनेट पर इसे देखें और बाइकार्बोनेट के बारे में प्रश्न पूछें। इस पर बहुत सारी जानकारी के साथ एक साइट होगी जिसमें प्रकाशित क्लिनिकल अध्ययन भी होंगे। ये डॉक्टर एक बहुत ही प्रमुख व्यक्ति हैं जिनके पास अच्छे विचार और अच्छी विज्ञान है, लेकिन मूल रूप से वे दिन भर में पानी के साथ तीन चम्मच सोडियम बाइकार्बोनेट लेने की सलाह देते हैं और हम इसे आपके साथ साझा कर रहे हैं क्योंकि सत्य हमेशा विजयी होता है।